जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Hindustan Aeronautics Limited light combat aircraft Tejas की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस अब काफी तेज गति से आगे बढ़ाने वाली है, जिससे कि भारतीय वायुसेना को और भी शक्तिशाली बनाया जा सके। तो ये जो एलसीए का प्लान है वो क्या है और किस प्रकार से भारतीय वायुसेना को एक नई ताकत एयरस्पेस में मिल पाएगी, इसके बारे में हम आज के सेशन में जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भारत की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि भारतीय वायुसेना के लिए हमेशा तत्पर रहा करती है। और अभी इस Indian public sector कंपनी के द्वारा जो है currently 8 light combat per year की डेवलपमेंट की जा रही है, जो कि काफ़ी कम है। और अगर हम भारतीय वायुसेना की रिक्वायरमेंट देखें तो उस अनुसार जो है ये अप टू द मार्क नहीं है। इस कारण से इनके HAL के सीएमडी के द्वारा कहा गया है कि at present we have our capacity at around 6 in numbers. Our LCA Tejas division as well as the aircraft division are producing. There are two lines over there there that are capable of producing 16 numbers. तो इसको जो है बढ़ाकर 24 आपका नंबर मिनिमम किया जाएगा, जिससे कि अगर 24 एयरक्राफ्ट भी हम साल में आपका बना पाएंगे तो काफ़ी बेहतरीन कैपेबिलिटी को हम हासिल कर सकेंगे। क्योंकि अब ऐसा समय आया है कि जहां पर आपको अपने भारतीय वायुसेना को भी सही रखना है, उनके सभी स्क्वाड्रन्स को फुल करना है। साथ ही साथ अगर कोई देश जो है हमको ऑर्डर देता है कि हमको आपका एलसी तेजस चाहिए, तो उसको हम लिमिटेड समय में जो है उस एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चरिंग करके दे सकें। तो इसलिए हमको चाहिए कि लगभग 24 एयरक्राफ्ट पर ईयर तो हम आपका डेवलप कर ही लें। और इसके लिए सबसे बड़ी बात ये रहेगी कि HAL में जो एम्प्लॉयमेंट है उसको बढ़ाना पड़ेगा। हमारे जो टेक्नोक्रेट्स हैं, इंजीनियर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा अब भर्ती करना पड़ेगा। वहीं पर एलसी तेजस एयरक्राफ्ट के पहले वर्जन को 2016 में आपका इंडक्ट किया गया था, उसके काफ़ी ट्रायल्स हुए। एलसी तेजस के टोटल 3 वर्जन्स हैं, LC mark 1, LC mark 1 A, LC mark second. Mark second पर काम चल रहा है। एलसी मार्क 1 और मार्क 1 ए जो है डेवलप कर लिया गया है। एलसीए के दो तरीके के एयरक्राफ्ट हैं, पहला सिंगल सीटर और दूसरा आपका डबल सीटर। डबल सीटर देखें तो लगभग 40 के अराउंड वो है, और अब सिंगल सीटर के बजाय डबल सीटर पर ज़्यादा से ज़्यादा कार्य किया जा रहा है। और ये एक प्रकार के 4.5 जनरेशन के Light Combat Aircraft हैं, जिसको भारतीय वायुसेना के 45 और 18 स्क्वाड्रन्स में आपकी जगह दी गई है। और दो स्क्वाड्रन्स हमारे फुलफिल भी हो चुके हैं। भारतीय वायुसेना ने 83 LC मार्क 1 ए के ऑर्डर पहले से आपके दे रखे हैं, और जिनकी डिलीवरी देखिए 2024 के फरवरी से इनकी स्टार्ट हो जाएगी, जिसकी टोटल कॉस्ट 36,468 करोड़ रुपीस आने हैं। इसके अलावा More than 9000 crore has been sanctioned for the development of LC Mark second, जो कि LCA Tejas का अपग्रेडेड और लीथल आपका वर्जन रहेगा, जिसमें अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के एफ फोर वन इंजन्स को आपका फोर वन फोर इंजन्स को इसमें लगाया जा सकेगा। और भारत ने इसी साल जब मोदी जी की स्टेट विजिट अमेरिका हुई थी तो वहां पर उन्होंने जो है इसकी करार कर लिया था। तो तेजस जो है लार्जेस्ट फ्लीट अपकमिंग ईयर में भारतीय वायुसेना का रहेगा और भारतीय वायुसेना चाहती है कि लगभग 180 के अराउंड जो है हमको सबसे पहले LCA Tejas mark one A के वर्जन आपके प्राप्त हो सकें, जिससे कि मिग 21 के जो हमारे पास दो स्क्वाड्रन्स अभी भी बचे हुए हैं जिसको हमको 2025 में रिटायर करना है, उनकी जगह कौन ले पाए, LCA Tejas ले सके। और अभी हाल ही में आपने देखा होगा या पिछले वीक सैटरडे को ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को प्रधानमंत्री Narendra Modi ने LCA Tejas के ट्रेनर वेरिएंट से जो है आपका शॉर्टी ली थी और उन्होंने कहा कि इसकी उड़ान काफ़ी शानदार रही है और भारत को अपने मेक इन India और इंडिजीनियस प्लान पर ज़्यादा से ज़्यादा वर्क करना चाहिए। तो आने वाले तीन सालों में जो डिफेंस प्रोडक्शन है मेनली एयरक्राफ्ट से रिलेटेड, उसको जो है आ, लगभग दो गुना तीन गुना गति जो है देने का प्रयास हमारी HAL करेगी। और इसी के साथ HAL ने नासिक में भी अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को फिर से स्टार्ट किया, जिससे कि हम हेलीकॉप्टर्स और फाइटर एयरक्राफ्ट दोनों को तेजी से डेवलप कर सकें और आप हमारे फोर्सेस की जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर पाएँ। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करिए। उसके लिए आपको वॉर रिटर्न कोड का यूज़ करना होगा, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट कोर्स में एडमिशन लेते वक्त मिल जाए। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।